धर्लोगाइस कैसे हैं आप सभी आई होप कि आपसे भी ठीग होंगे आज का जो हमारा टोपिक रहेगा वह रहेगा अलूम्पिक्स केम तो अलूम्पिक्स गेम के बारे में आज थोरी चर्चा करते हैं चलिए वीडियो को सुरू करते हैं फर्स्ट है IOC, International Olympic Committee, जो International Olympic Committee है वो हमारी कब बने थी, वो बने थी 1800 चुलाणवे में, ठीक है, उसके बाद जो IOC का Headquarter, जो IOC का Headquarter कहां पर अवो है, लोसाने स्वीजरलेंड में, ठीक है, उसके बाद है President of IOC selected for 8 years, यानि कि जो IOC का, जो President select किया जाता है, वो 8 साल के लिए किया जाता है, ठीक है, ये कोशन कहीं बार आता है, कि IOC का President कितने years के लिए select किया जाता है, वो है 8 years के लिए, उसके बाद है हमारा First President, जो IOC का हमारा First President था, वो कौन थे, डिमेटरी विकलेस थे, जो की Greek Country के थे, उसके बाद है Current President, जो हमारे आज, तिल टूडे डेट में, जो हम हमारे IOC के President वो है Thomas Buck, जो है जर्मनी के, ये भी कहीं बार आ जाता है, कि डिमेटरी विकलेस कहां के थे, ग्रीक के थे, और जो हमारे Thomas Buck थे, वो थे जर्मनी के, ठीक है, इस चीज के अभी आप सभी को ध्यान रखना है, उसके बाद है हमारे Olympic Moto, जो Olympic Moto थे, हमारे 3 Olympic Moto थे पहल हुआ है, Communist हुआ है, ये हमारे Thomas Buck ने एड किया था, 2021 में, ये मैंने कहीं बार देख्था है, Question कि ये पुछा गया है कि, जो Communist एड किया गया, वो किस ने एड किया था, वो हमारे Thomas Buck ने किया था, और 2021 में, 2021 में एड किया गया था, ठीक है, जो हमारे Olympic Moto है, वो है CTS, LTS, 40S, ठी एड कर दिया गया है, CTS का मतलब है, मतलब है, Faster, और LTS का Higher, और 40S का Stronger, और Communist का Together, यानि, यानि कि एक साथ, एक्चुली ये जो एड किया गया था, या न, 2021 में एड किया गया था, कुरोना में, तो तब, मतलब की एक तरीके का ये एक, वो था, स्लोग था, या फिर एक मोटो था, एक संदेश था, कि हमें सब, सब को एक जूट होके, मतलब की गेम्स को खेलना, Olympics में अपनी भाग्यदारी निभानी है, इसके अदर, ठीक है, तो इस वज़े से ये Olympic Moto आया था, और ये हमारे Thomas Buck ने दिया था, ठीक है, मतलब एक जूट हो ठीक है, उसके बात करेंगे हम, Olympic Moto given by, जो Olympic Moto है, जो ये हमारे Moto है, ये किस ने दिये थे, यानि कि जो हमारे 3 Moto है, ये किस ने दिये थे, देखें, ये जो Moto था, हमारा, कुमनिस ये थिद्या था, Thomas Buck ने, ठीक है, बाक्की के जो 3 Moto ये किस ने दिये थे, हमारे CTS, LTS, 40S, ये दिये थे, हमारे Henry Didon ने, ठीक है, इस चीज का आप सभी को ध्यान रखना है, Henry Didon ने ये 3 Moto दिये थे, देखें, मैं यहाँ पर highlight भी कर देथे हूं, ठीक है, उसके बाद है, first woman member of IOC from India, नीतामबानी, दिखी, IOC की नी, first member जो बनी थी, ठीक है, वो कौन बने थी, woman कौन बने थी, वो बने थी, नीतामबानी, जो की मुकेसमबानी की wife है, ठीक है, उसके बाद है, list of international Olympic committee, IOC president, ये list दे रखी है, IOC president की, ठीक है, मतलब कि first में कौन था, second में कौन था हमें यहाँ पर first two learn करने है, और एक हमें last में देखना कौन है, ठीक है, इस पर हमें जादा ध्यान देना, ये हमें मतलब की जादा याद रखने, क्योंकि इसी में से आएगा, तो हम first में देखते हैं, ये देखिए, IOC के president ये रखे हैं, जैसे कि first president थे हमारे Dimitri V class थे, वो स ठीक है, हमें दो ये याद रखने है, इसके लावा याद करने की निर्डनी है, क्योंकि starting के पुछे जाते हैं, ठीक है, आप सभी को ध्यान रखना है, वैसे आप सभी को पता ही है, first तो हमारे Dimitri V class थे, जो की 1894 में बढ़े थे, वो सिरफ 2 साल तक रहे थे, 1896 तक, ठीक है उसके बाद हम last में देख लेते हैं, last में हमारे Thomas Buck, ठीक है, Thomas Buck कब बने थे, 2013 में, ठीक है, अभी 2024 चल रहा है, तो Thomas Buck 2013 से लेके 2024 तक, अभी तक IOC के प्रेजिडेंट हैंगे, ठीक है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं, एनेसेंट अलोंपिक के बारे में, जो first एनेसेंट अलो अलोंपिक हो था, वो हो था, 760 BC में, उसके बाद है, first record winner, Coribus, Milo, wrestler, देखें, जो first winner था, एनेसेंट में, वो कौन थे, Milo थे, जो wrestler, wrestler थे, जो wrestling के player थे, ये question कहीं बार मैंने कहीं exam में देखा है, जो Milo है, वो कौन है, आप सभी को याद रखना है, वो wrestler थे, और एनेसेंट अलोंपिक में उने, मतलब की medal win किया था, ठीक है, first record किया गया था, ये इनी लों का, ठीक है, उसके बाद है, डूरेशन, जो हमारे एनेसेंट अलोंपिक होए थे, 760 BC में, वो कितने दिन के लिए चले थे, वो five days के लिए हुए थे, ठीक है, after 293 Olympics, in 394 AD, Theodices Roman King, break the sequence, set close the Olympics game, देखें, यहाँ पर, जो after 293 Olympics में, मतलब की, 394 AD में, जो Theodices थे, Theodices first थे, ठीक है, वो कौन थे, वो Roman King थे, यानि कि Roman के King थे, उन्होंने क्या कर दिया था, break the sequence, and set close the Olympics, उन्होंने Olympic को set कर दिया था, यानि कि बंद कर दिया था, जो Olympic का ground था, उसको तहस नहस कर दिया था, ठीक है, तो कहीं बार आता है, कि जो Olympic, innocent Olympic breakdown किसने किये थे, वो किये थे, Theodices first ने, यहाँ पर ध्यान रखना first आएगा ये, ठीक है, और ये कहां के थे, ये भी आता है, तो Roman King थे ये, इस चीज का आप सभी को ध्यान रखना है, ठीक है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं, modern Olympics game क के बारे में, ठीक है, जो modern Olympic game है, उसके फादर कौन थे, कुबर्टिन थे, ठीक है, और जो first modern Olympic हुआ था, वो 1896 में हुआ था, Athens में, ठीक है, उसके बाद, four year time gap in Olympic is known as Olympiad, देखे, अगर एक 1896 में Olympic हुआ है, एक 1900 में हुआ है, ठीक है, उसके बीच में जो ये gap आया है, जैसे कि 1997 में आपको बता देते हूं, जैसे कि 1896 में, ठीक है, फिर यहां पर 97 में हो गया, ठीक है, फिर 1900 आ गया, मतलब ऐसे 99 में आएगा, फिर 1900, ये जो gap है न हम क्या बोलते है, Olympiad बोलते हैं, ठीक है, दो Olympics के बीच के gap को, जैसे कि ये देख लीजी, ठीक है, इसके gap को हम क्या बोलते हैं, ये जो gap आ यहां पर, इस gap को हम Olympiad बोलते हैं, इस चीज का ध्यान रखना है, उसके बाद बात करते हैं, duration of Olympics game, 16 days, देखे, 16 दिन हमारे Olympics चलते ह इसमें से क्या होता है, जो first day होता है, हमारा first day, first day हमारा opening ceremony रहेगी, ठीक है, उसके बाद second day to 15 तक, इसमें हम game खेल लेंगे, यानि कि game चलेंगे हमारे, तो 16 day क्या रहेगा, closing ceremony, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना है, देखे, जो first day रहेगा, उस दिन रहेगी, opening ceremony, ठीक है, उसके बाद हमारे two से लेके 15 days तक, हमारे यान पर game खेले जाएंगे, जितने भी games होएंगे, जितने भी bands होग करे जाएंगे, उसके बाद 16 days पर हमारी closing सारा money होएगी, ठीक है, इस दिन क्या होता है, इस दिन सिरफ opening और closing होती है, इस दिन game नहीं खेले जाते है, first और 16 days पर बाद की 14 दिन होते हैं, हमारे उस दिन game खेले जाते हैं, ठीक है, इस जिस का धियान रखने है, उसके बाद है longest Olympic as per duration of days, 1908 Olympics 187, देखिए, सबसे जो लंबा Olympic चला था, 187 days, ठीक है, 187 दिन चला था, वो हुआ था, 1908 में, ठीक है, 1908 का Olympics था, जो longest Olympic था, मतलब कि इसकी duration थी, वैसे तो देखिए, 16 days के होती है, तो ये एक ही Olympic ऐसा था, जो की 187 days चला था, और वो कौन सा Olympic सा, 1908 का Olympic, ठीक है, और जो हमारा starting में हुआ था, 726 वाला, वो 5 days चला था, ठीक है, उसके बाद है, first time host of Olympic flag, 1920, Antwerp, Belgium, देखिए, जो Olympic flag है, वो हमारा जो flag था, ये किसने direction दी थी, किसने बोला था, बनाने के लिए, कुबर्टिन ने बोला था, बनाने के लिए, ठीक है, और जब ये बन के त्यार हो गया था, मतलब कि 1913 में इसका इनन निर्मान हो गया था, ठीक है, देखिए, मैं आप लोगों को बता देती हूं, 1913 में इसका निर्मान हो था, ठीक है, और उसके बाद, 1914 में, इसको इनना, मतलब कि दिखाया गया था एक तरीके से, ठीक है, हैं कि यह हमारा फ्लैग यह त्यार हो चुका है ठीक है उसके बाद जो फॉर्स्ट टाइम है ना फ्लैग को फ्राया गया था ना मतलब जो लहराया गया था वो इस चीज का ध्यान रखना है अगर आप से कोई पूछ भी ले कि कब बना था यह 1914 में बनके त्यार हो गया था ठीक है और 1920 में हमारा यह फ्राया गया था ठीक है उसके बाद हमारा फ्रस्ट टाइम होस्ट ओफ लॉम्पिक फ्लैग यह तो हो चुका है हमारा उसके बाद है ओलंपिक ओथ ऐड्मिस्ट्रेशन फोर फॉर्श्ट टाइम बाई वार्टर पोलो फ्लैर विक्टोर बॉइन इन 20 event उसके बाद नहीं बाद हमारा है कि जो ओलंपिक ओथ है वह फॉर्श्ट्ट टाइम कब से स्टार्ट हुई थी ठीक है जो ओलंपिक ओथ है वोस्टार्ट हुई थी 1920 में ठीक है Antwerp Olympic में ठीक है और जो वाटर पोलो के प्लेयर थे विक्टोर बोईन उन्होंने स्टार्ट की थी Olympic oath को उसके बाद है first time region flying in Olympic 1920 जो पहली बार जो कबुत्तर उड़ाए गए थे वो भी 1920 में उड़ाए गए थे जो 1920 में देखे तीन काम हुए थे फर्स्ट तो हमारा flag flag को host किया गए था ठीक है और इसके बाद first flag host किया गए था second हमारा oath का काम हुआ था oath ली गई थी ठीक है third pigeon को उड़ाया गया था ठीक है इस चीज का आपको ध्यान लखना है 1920 में हुए थे ये तीन काम दुबारा एक बार रिमाइंड कर आ रिखती हूं फर्स्ट वह था हमारा 1920 में flag host ठीक है जो की एंट वर Belgium में हुए थे second हुआ था हमारा olympic oath ली गई थी और जो water polo के player थे विक्टोर बोईन के दुआरा और third हुआ था pigeon flying in olympic 1920 ठीक है यह first winter olympic game 1924 चमोनेक्स फ्रांस जो 1924 में हमारे first winter game हुए थे वो यह थे चमोनेक्स फ्रांस में हुए थे first time जो winter game हुए थे ठीक है उसके बाद है first olympic to be live telecast 1936 बर्लिन यानि कि जो सबसे पहले first telecast हुआ था वो कब हुआ था 1936 में हुआ था बर्लिन में यानि कि टीवी पर दिखाया गया था वो कब दिखाया गया था 1936 बर्लिन में ठीक है मैं थोड़ा सा यह pencil को छोटा करना था अब भी तो होने रहे चलो इसको बाद में करते हैं ठीक है उसके बाद है बेरन डी कुबर्टिन डाई 1937 जो बेरन डी कुबर्टिन थे हुमारे उनकी death कभ हुए थी 1937 में हुए थी और एक चीज और ध्यान रखनी है जो कुबर्टिन थे हुमारे वो कहां के थे पैरिस फ्रांस के थे ठीक है पैरिस फ्रांस के हमारे कुबर्टिन थे उसके बाद ह टॉर्च फिर्स टाइम इन्टूर्ज इन 1936 बर्लिन अलोंपिक जो अलोंपिक टॉर्च जलाई जाती है वो कब whereby से स्टार्ट हुई थी मुख उन्मिंट करीड़ों इस डुटाल इंहेतिग मिली अना, यह जो टॉर्स घी, यह इन्वेंटेल नीम अब syllabus करोठेल कमिया थी परस तुप ones क्या था स्पेशल ओलोम्पिक्स क्या था क्यों कर आए गए था स्पेशल ओलोम्पिक्स Mental Retired Children and Adult देखिए जो मांसिक रूप से मतलब ठीक नहीं होते हैं जो चिल्डरन थे और जो अडल थे मतलब जिनका सही से माइंड काम नहीं करता है धिमाग सही से काम नहीं करता है उनके लिए ये Special Olympics करवाए गए थे यही इसका purpose था Special Olympics करवाने का और जो स्टार्ट हुए थे 1968 में स्टार्ट किये गए थे और सबसे पहले कहां किये गए थे USA में ठीक है जो first is का मतलब held हुआ था यह first time यह 1968 में हुआ था और कहां पी हुआ था USA में ठीक है उसके बाद है Indian Olympic Association यानि कि IOA यह कब बने थी 1923 में बने थी और उसके बाद जो Headquarter है इसका कहां पर है न्यू दिल्ली में है ठीक है Olympic भवन site is being planned in Chennai जो एक है ना अलोंपिक भवन बन रहा वैसे तो मुंबई में भी आया Olympic भवन ठीक है मुंबई में भी बना हुआ है और एक नया बन रहा Olympic भवन वह कहां पर बन रहा चैन नहीं में बन रहा ठीक है उसके बाद है जो कुमबर 2022 में जो अभी प्रेजेंट में वह प्यूटी उसा आयो की प्रेजिडेंट बन गई है ठीक है यह करन्ट फेर भी है इस चीज का ध्यान दखना आप सभी को वैसे दो हमारे जो नरेंदर बत रहा है वो 2022 तक रहे थे पर 2022 के बाद मतले 2022 के 10 दिसंबर के बाद 10 दिसंबर 2022 में ही प्रेजेंट में कोन है प्यूटी उसा है आयो की करन्ट प्रेजिडेंट ठीक है अब करन्ट प्रेजिडेंट नरेंदर बत रहा है ठीक है अब क्या चल दोजार चोबिस चल रहा है तो पीटी उसे तो दो हजार बाइस में बन गई थे वो भी दिसंबर में दस दिसंबर में ठीक है यह एक करंट फेर का था इसको ध्यान रखना है आप सभी को उसके वाद है लिस्ट ओफ इंडियन ओलॉम्पिक एस्टेशन आयो प्रेजिडेंट यह लिस्ट दी गई है इंडियन ओलॉम्पिक एस्टेशन के प्रेजिडेंट की यहां पर भी हमें फर्स्ट दो को याद रखना है बाकि आप मैं इसको पीडियक को सैंड कर दूँगी आप देख लेना एक बार ठीक है टेलिग्राम पर मैं सैंड कर दूँगी जो हमारे फर फर्स्ट सर्द राबजी टाटा और सैकंड थे हमारे महराजब उपेंदर सिंग यह कौन थे आईयो के प्रेजिडेंट यानि की इंडियन अलॉम्पिक एस्टेशेशन ठीक है और मैंने अभी बता दिया है जो हमारे निरेंदर बतरा 2017 में बने थे और 2022 तक रहे थे और उसक के बाद आजेगा इंडियन एक मोडरन अलॉम्पिक गेम्स यानि की इंडिया ने मोडरन अलॉम्पिक गेम्स में क्या पर्फोर्मेंस दी थी क्या उनका रहा था ठीक है क्या पर्फोर्मेंस रही थे उनकी ठीक है इस बारे में हम बात कर लेते हैं इंडिया फर्स्ट टाइ मेटर रेस और 200 मेटर हार्डल में सैकंड मैडल विन किया था सिल्वर इनके दो सिल्वर मैडल थे ठीक है दो सिल्वर मैडल थे ठीक है एक थे एक था 200 मेटर में 200 मेटर रेस में और एक था 200 मेटर हार्डल में ठीक है और यह एगलू इंडियन थे ठीक है 1900 में में इंडिया ने पार्थिस पेक्ट किया था था 506 में निंहीं किया था फिर्स टाइम फंडियन monkey in captain two stand on victory जिए गई तर्मन लिमन गई संगर मैं बात करते हैं जो सनधीन में verm永भी तर्मना पाल एंचों यह सब्यूतार करने माद इंटन का ठीब गई ते love शुचल क्लेर त्थिए श्यूवार फाइस में जैपा पाल सिंग की करफ कपटन तो पंग के Whereas इंडिया का छोग्की गेम में फुर्स्ट मैडल आया थे इंडिया का गार्ट की ये में एंडिया का में और जब कौन था कैप्टन जब था ज फूरित था जापाल सिंग ठीक है उस टाइम योने इंडियान कैप्टन इंडियान काइपटन to stand in victory स्टेंड पर फर्स्ट टाइम इन्होंना स्टेंड किया था ठीक है इस चीज का ध्यान डखना है उसके बाद आजेगा हमारा फर्स्ट टाइम नैशनल एंथम ओफ इंडिया प्लेइर इन 1948 लंदन ओलोंपिक देखिए अब आप सोचोगे कि जैपार सिंग भी फर्स्ट मैडल आया था उनका भी गोल्ड ठीक है तब क्यों नहीं अपने राश्ट्य गान हुआ था ठीक है एंथम क्यों नहीं गाया गया था देखिए 1947 के बाद ही भारत अजाद हुआ था उससे पहले भारत और पाकिस्तान मतलब की साथ में थे तो वहां पे तब इंडिया को कोई नेशनल एंथम नहीं था ठीक है 1947 यानि कि भारत के अजाद होने के बाद इंडिया कपने एक नेशनल एंथम आया तो 1948 में भी भारत का गोल्ड मेडल आया था होक्की में तो तब फर्स्ट देखें मैं एक बार दुबारा से रिपीट कर देती हूं जो जैपाल सिंग थे 1928 में 1928 में इन्होंने गोल्ड मेल जित्ता था और ये कैप्टन थे जैपाल सिंग तब ये विक्ट्री स्टैंड पे गए थे पर 1948 में लंदन एंथम में फर्स्ट टाइम नेशनल एंथम गाय गया था उस टाइम भी होक्की में गोल्ड आया था इंडिया का ठिक है उसके बादब फर्स्ट टाइम होक्की मैच प्लेर ओन एस्ट्रो ट्रफ मोंट्राल ओलॉंपिक 1916 2100 देखिए जो ऐस्ट लत्रफ होता है यह क्योंता है यहिंद ग्रास मोजल्च और 1859-17 से पहले क्या था मतलब कि जो ग्रास होता है यानि कि घास होता हुस पर गेम खेला जाता था ah तो 1906 में First Time Astro Trap आये था, यह Queshaid भ्यागता है कहिंगा कि Astro Trap कब आये था, 1906 में आये था यह एक अwetafical होता है, монंट्रेयमच इनजी सोचेतर में, यानिकि First Time Hockey Match played on Astro Trap, ईसके बाद हम बात करते हैं, इंटरनेशनल पारलोम्पिक कमेटी यानि कि IPC जो आईपीसी कब बने थी वो बने थी 1989 में ठीक है और जो करेंट में प्रेजडेंट है जो कि 2017 में बने थे इसका फ़र्स्ट प्रेजडेंट कौन था वो बताऊंगी आगे जो करेंट में प्रेजडेंट है वो एंड्रियू प पर्शन है 2017 में बने थे और जो आई पीसी है जो इंट्रनेशन परालोंपिक है वो हमारी 1989 में बने थी ठीक है उसके बाद देखें यहां पर जो इसका फर्स्ट पेजिडेंट है वह रोबर्ट स्टूडवर्ड है जो 1989 में बने थे और फिर 2001 तक रहे थे यानि कि एक साल ही रह दो साल रहे थे ठीक है नाइंटे और टू थाउजन और फट्वन तू थाउजन वन ठीक है तो रोबर्ट स्टूडवर्ड थे और 1989 में हमारी एक नाइंटेन एटीनाइन में हमारी आई पीसी बने थी इंट्रनेशनल परालोंपिक कमेटी ठीक है तो उसके बाद हमारा जो स परसन है 2017 में जो बने थे और आज 2024 में भी यही है हमारे को ना वो एंड्रिव परसन्स ठीक है उसके बाद है पैरालोंपिक गेम्स पैरालोंपिक गेम इन्वेंट स्टार्ट बाए सर लुडविक गटमैन जो इन्वेंट किया था जिसने खोज करी थी जिसने स्टार्ट किय पैरालोंपिक वो किस ने कई थे सर लुडविक गटमैन ने ठीके उसके बाद है जो फर्स्ट टाइम कहां पर हो थे रोम में हो थे 360 में जो मोटो था वो क्या था स्प्रिट इन मोशन इसका मोटो था फिर दे आरा रसो नोन अज च्ट्रोग मेंडिवल गेम देखिए जो स् 5 एसिए साथने के टी यह आया हुआ था थेा nati कि एच चैक भी तेट के पैरालॉम्पिक्ज को दूसरे किस नाम से जाना जाता हैं। बूस्रा नाम क्या इसके तो Stroke Mandival Games के नाम से जानना जाते हैं ठीक हैं उसके बाद फर्स्ट गेम इंट्रोटूस्स स्वीडन मतलब जो पैरालोम्पिक में फर्स्ट गेम जो इंट्रोटूस किया गया था वो सूटिंग गेम इंट्रोटूस किया गया था फर्स्ट विंटर पैरलोंपिक गेम उनिसो चेतर स्वीडन जो विंटर हुए था फर्स्ट टाइम पैरलोंपिक था जो विंटर हुए था वो उनिसो चेतर स्वीडन में हुए था ठीक है उसके बाद है इंडियन पैरलोंपिक गेम ठीक है इसमें जो प्रेजिडेंट है यानि कि इंडियन पालॉंपिक गेम्स की जो इणिया में वो कोण है त्रेज़िणन्ट वो है दिपा मलिक दिपा मलक कौन थी दिपा मलिक वाझ सब्गूर्स्ट इंडियन वमनच्टू विन मेडल इन पालॉंपिक गेम्स ठीक है सोटपुट में इसने सिल्वर मैडल विन किया था 2016 में और ये फर्स्ट वोमेन बनी थी जिसने पैरालॉम्पिक्स में फर्स्ट टाइम फर्स्ट वोमेन बनी थी जिसने मैडल विन किया था वो कौन सा किया था सैकेंड मैडल और आब आज के टाइम में ये पैरालॉम् कमेटी है उसकी प्रेजिडेंट है कोन है दीपा मलिक थीक है उसके बाद करते हैं यूथ लूम्पिक जो यूथ लूम्पिक से एज क्या उक्ति है कौन से बच्चे इसमें पांटीस्पेट कर सकते हैं। देखे यूथ ओलॉम्पिक्स में 15-18 से लेकर 15 से डिश तरह से 18 के बिच में जो बच्रासिं वही इसमें कर सकते हैं। ठीक है Swung में और जो कंसाप्ट था किसके माइंड में आया तहले था या फिंज्वा फैर किसके माइंड में के माइंड में आया था यह 1998 में यानि कि 1998 में ठीक है जोन रोसिंड जोफ को bạn भी है इसके यूथ ओलोम्पिक्स की ठीक है यह लिस्ट दी गई है यह लिस्ट अफ समर ओल्फिक्स होसी ठीक है यानि कि जो हमारे जितने भी आज से लेके यानि कि अतारा सो चायनिवे से होएंगे अभी जो पैरिस फ्रांस में होएंगे चोबिस में तो यह इसकी लिस्ट दी गई है तो उसको एक बार देख लेते हैं थोड़ा सा स्टार्टिंग के देख लेते हैं और एंडिंग के देखेंगे उसके बाद पर आपको मैं पीडिया देही दूँगी ठीक है जो ठार्ट चैने में में वह था हमारे वाथेंस में वह था देखें हमें इसे हैं नकांट्री कंट्री में कभी भी ऐलोंपिक्स में वहां पे फिर उसकी के कैपिटल होएगी ठीक है घ्रालोंपिंड के अंदर के कर दो एगी जो थर्ड हुआ था सेट लुइस में USA में ठीक है और उसके बाद 1908 में लंदन UK जो फिफ्ट हुआ था 1912 Stockholm Sweden में फिर 1916 में बर्लिन जो जर्मनी में होना था वो not held due to first world war देखे 1916 का ठीक है और उसके बाद 1940 और 1944 यह वाले हमारे यह तो second world war की वज़े से नहीं हुआ थे ठीक है और यह हमारा first world war की वज़े से नहीं हुआ था ठीक है इस चीज का ध्यान रखना और बस यह देख लेते हैं उसके बाद आगे यह लिस्ट हमारी यह रहे 1940 और 1944 वाले आपको ध्यान रखना 1916, 1940 और 1944 यह जो दो बोत थे यह तो second world war की वज़े से नहीं हुआ थे ठीक है और यह हमारा जो first world war की वज़े से नहीं हुआ था ठीक है यहां पर दे रखा है not help due to third world war थर्ड तो हुआ ही नहीं है दो ही world war हुए है अब तक ठीक है पता नहीं क्यों लिख रख्या पर आप लोग इस लिस्ट को देख लेना और अभी last में देख लेते हैं मैं जो हमारा दो हजार बीस में हुआ था टोक्यो जपान में ठीक है दो हजार चोबिस जो हमारा पारिस फ्रांस में होएगा भी अभी 2014 चल रहा है उसके बाद जो उन्हें दो हजार अठाइस में होएगा वो लोस एंजल यूएसे में होएगा और यह 34 वे नंबर को होएगा जो 35 वे नंबर को होएगा में जाना हमारा करेंट में क्या चल रहा है ठीक है करेंट की बाद करते हैं है विंटर आलोमपकस की 2008 में होएथे महारे तहस्य नंबर सौन्स साौथ कॉर्या में यह ठीक है उ कंपार किसरी वैंश होएगा पैस में वह चोबिस में हो थे बीजिंग चाइना में जो हमारे अभी 22 चला गी है उसमें हो यह थे बीजिंग चाइना में ठीक है उसके बाद 2026 में हो एंगे जो हमारे 25 वे ऐलोम्पिक हो वो मिलेन, कोर्टीना, दी, एमपीजा, इटली में हो एगा यह कोशन मैंने 2-3 बार देख लि है दो हजार चब्वीस विंटर ओलोंपिक जो पच्चिसे नंबर किया है वो मिलेन कोर्टीन दा MP जो इटली में हुएंगे ठीक है इटली में और यह इतना बड़ा इसका नाम है जो यह जंगा है इस जंगा पर होएंगे इटली के इंदर ठीक है उसके बाद करते हैं होसीटी फॉर यूथ ऑलोंपिक्स गेम धीक है यूथ ऑलोंपिक्स के बाद करते हैं जैसे मैंने आपको अर्लियर बता रही था ठीक है जो स्पार्श्ट टाइम यूथ यूथ अलोंपिक हमारे हुआ था 2010 में हुआ था 1st नमबर का हुआ था जो हमारा वो Singapore में हुआ था थीका है उसके बाद यहाँ अपर दे रेखा 3rd नमबर का 2018 में जो 3rd में हुआ था वो हुआ था ब्योनस अर्जंटीना में हुआ था अर्जंटीना की Capital है ये थीका है ब्योनस एरियस ठीक है यह कैपिटल एर्जेंटिना की उसके बाद है 2022 में जो सिफ्ट हो गया है 2026 में वो फोर्थ नंबर के होएंगे वो डकार स्नेगल में होएंगे ठीक है उसके बाद हम बात कर लेते हैं साथ के साथ विंटर अलोंपिक्स यूथ की वारे में भी जो हमारा फर्स्ट विंटर अलोंपिक्स हुआ था 2012 में हुआ था वो इंसब्रक अस्ट्रेलिया में हुआ था ठीक है अस्ट्रेलिया ने हुआ या अस्ट्रिया है ठीक है यह अलग कंट्रिया अस्ट्रेलिया अलग है यह अस्ट्रिया अलग है इंस्बरक जो फर्स्ट हुआ था हमारा 2012 में Winter Olympics थीक है उसके बाद हमारा 2016 में हुआ था जो TWO driver number का हुआ था लिला हैमर Norway में हुआ था थीक है उसके बाद जो थार नमबर का 2020 का हुआ था थार नमबर का लोसाने switzerland में हुआ था थीक है अब जो 2024 में आएगा वो फोर्थ नंबर को ओएगा वो कहाँ पूएगा गंगवन साउथ कोरिया में ठीक है इस चीज का आप सभी को ध्यान रखना है ठीक है आज के लिए इतना ही बाकी फिर कल करते हैं यह हमारी लिस्ट ओफ फ्लैग बीरियर इन समर ओलोंपिक्स वीडियो में है न में में पॉइंट है अलोंपिक्स के और इसी से आप कहना है हर एक्जाम में दो तिन कोशन आ जाएंगी ठीक है एक बार आप अच्छे से देखना और यह पीडियो मैं आपको दे दूँगी टैलिग्राम पे और यह वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भ एक्षार्ण